नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल Happy Foods की एक नई वीडियो में। मेरा नाम है संदीप यादव। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे खाद्य पदार्थों को लेकर जो आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छे हैं या आप कह सकते हैं आपकी आई साइड के लिए बेहद अच्छे हैं। तो दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं जल्दी से और जानते हैं ऐसे कौन-कौन से फूड्स हैं जो आपकी आंखों की दृष्टि को बढ़ाने का काम करते हैं, आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करते हैं। तो दोस्तों, अगर सबसे पहले बात करें, हम बात करेंगे गाजर की। गाजर आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छा है क्योंकि इसमें बीटा कैरोटीन, जो इसके लाल रंग का द्योतक है, वो अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो आपके शरीर में पहुंचने के बाद विटामिन ए में कन्वर्ट होता है और विटामिन ए आपकी आंखों के लिए, आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छा माना जाता है। दूसरे नंबर पर बात करते हैं अंडे की। अंडे का जैसे हर वीडियो में बताते हैं कि वाइट पार्ट इसका प्रोटीन का स्रोत है। अगर बात करें दोस्तों इसके येलो पार्ट की, यानी कि योक के बारे में, तो दोस्तों अंडे का येलो पार्ट आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छा माना जाता है। अगर बात करें इससे अंडे का जो योक है, इससे आपको ल्यूटिन एंड जो जेक्साथिन ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो आपके आंखों की दृष्टिकोण से बेहद अच्छे हैं। ल्यूटिन, जेक्साथिन ये ऐसे तत्व हैं जो आपकी आंखों की स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करते हैं। दोस्तों, अगर इसी क्रम में बात करें हरी पत्ते वाली सब्जियों को, हरे पत्ते वाली सब्जियों में जैसे मैं हर वीडियो में बताता हूँ, पालक और केल को लेकर, ये दोनों अपने आप में पोषक तत्वों से भरपूर है। इनमें फाइबर की बात करें तो बहुत अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इनमें ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपकी आंखों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं, यानी कि आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। दोस्तों, अगर इसी क्रम में बात करें, आपको ऑरेंज का सेवन करना चाहिए जिसमें विटामिन सी है, जो इम्यूनिटी बूस्टर है, ये आपके आंखों के स्वास्थ्य के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। दोस्तों, अगर इसी क्रम में बात करें नट्स एंड सीड्स की बात की जाती है, नट्स एंड सीड्स में आपको जैसे मैंने बताया इसमें विटामिन ई बहुत अच्छी मात्रा में है, ओमेगा फैट थ्री आपको अच्छी मात्रा में प्राप्त होता है। विटामिन ई आपकी आंखों के लिए बेहद अच्छा है। वो लोग जो ज़्यादा कंप्यूटर पे काम करते हैं, स्टडी का काम ज़्यादा है, या एज एक एज के बाद नेचुरल स्वाभाविक है कि आपकी आई साइट वीक होगी, लेकिन अगर आप खान पान में कुछ ऐसी चीज़ों को शामिल करेंगे जो हेल्दी है आपकी आंखों के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपकी आंखें स्वस्थ बनी रहेंगी, लंबे समय तक आप चश्मे से दूर रहेंगे। दोस्तों, अगर इसी क्रम में बात करें, फिश अपने आप में ओमेगा फैट थ्री का रिच स्रोत है जो आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छा है। तो दोस्तों कोशिश करिएगा, वो लोग जो फिश का सेवन कर सकते हैं आप फिश का सेवन करिए, ये आपके आंखों के स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छा होगा। दोस्तों, और साथ ही ये कहा जाता है कि जितने भी फूड्स हैं जिनमें आपको जिंक की मात्रा अच्छी प्राप्त हो रही है तो उनको ज़रूर अपने खाने में शामिल करिएगा, ये आपकी आंखों के लिए बेहद अच्छे होंगे। जिंक का फंक्शन मेन ये है कि लीवर से विटामिन ए को आपकी आंखों तक पहुंचाने का काम करता है। साथ ही साथ दोस्तों जितनी भी बेरीज़ हैं, चाहे वो स्ट्रॉबेरी हो, चाहे ब्लूबेरी हो या ब्लैकबेरी हो, जो इसके अपने कलर है लाल, बैंगनी या काला, इनमें एक ऐसा तत्व पाया जाता है जो एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है जो इसके रंग का द्योतक है और साथ ही साथ आपकी आंखों के लिए और अन्य संक्रमणों से आपको बचाने का काम करेगा। आंखों के स्वास्थ्य के लिए भी बेहद अच्छा है ये जो इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। तो कोशिश करिएगा जो लोग बेरीज़ का सेवन कर सकते हैं, जब भी इनका सीज़न हो, मार्केट में अवेलेबल रहती है, आप इनका सेवन ज़रूर करिए। विटामिन सी अच्छी मात्रा में मिलेगा, फाइबर अच्छी मात्रा में मिलेगा, एंटीऑक्सीडेंट तमाम तरह के इसमें पाए जाते हैं जो आपके स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छे हैं। तो दोस्तों ये कुछ फूड्स हैं जिनका नियमित सेवन करते हुए आप अपने आँखों के स्वास्थ्य को बनाए रख सकते हैं, अपनी आँखों की रोशनी को बनाए रख सकते हैं और चश्मे से दूर रह सकते हैं तमाम तरह के काम करते हुए भी, चाहे कंप्यूटर की बात करें, स्टडी की बात करें या एज इफेक्ट की बात करें, आप उनसे दूर रह सकते हैं। दोस्तों यही आज की वीडियो का कंटेंट था। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नमस्कार।